हेलो फेंट्स में में दीप सोगत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर फेंट्स आज की इस फीडियो में बैक नेक डिजाइन में आपके साथ शेयर करूंगी तो दीखिए मेरा मैन फैबरी के और यह सतर का कपड़ा है तो इस डिजाइन को हम डीप नेक की अकॉर्डिंग ही बनाएंगे अगर आप इस डिजाइन को बोट नेक में बनाना चाहते हैं जिसे फ्रेंट नेक आपका बोट नेक पर होता है और बैक कलर डीप होता है तो आप यह डिजाइन उसमें भी बना सकत और देखिए यहां पर जो अब बूटने के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लेंगे तो यहां गले की जो चोड़ाई है आपको विड्थ जो है वो आपको चार इंच लेनी होगी मैं इसे डीप नेक की अकॉर्डिंग बना रही हूं तो मैं गले की विड्थ 2 इंच रखूंगी छ चेस्ट का चोथा भाग लेंगे यहां पर हम नो इंच और देड़ इंच का मैं रखा है एक्स्टा मार्जिंग हाफ इंच इस तरीके से हम डीप नेक में बाहर की तरफ करते हैं और बाहर वाली लाइन से आर मोल की गुलाई दीचेगा इस तरीके से अब देखिए हमें क्या करना है कमर का मेंज़मेंट लेना है कमर है 30 इंच उसका 4 भाग होगा साणे साथ इंच देड़-इंच एक्सट्रा मार्जिं और एक इंच एक्सट्रा ओर लेंगे कमर की प्लिट्स के तो मेरी मार्किंग यहाँ पर कम्पीट हो गई है अब मैं कर रही हूं इससे कटिंग तो इस तरीके से अब हम इसे करेंगे कट और इसके बाद में ले रही हूं गले का मेज़ेमेंट तो नेकी विट रखी है 2.5 इंच डाय इंच ली है और गले की टोटल लंबाई ले रही तो अगर आप इसे थोड़ा ब्रॉड में करना चाहें तो ब्रॉड भी कर सकते हैं और अगर कम रखना चाहें तो कम भी रख सकते हैं यहाँ पर देखिए अगर आप चाहें तो नीचे से इस तरीके से उपर की तरफ सवाई की इंच पर मार्क करने के बाद हम यहाँ पर शे इसे चाट लेना है कमर की तरफ से भी आपको तो यह बिल्कुल बराबर से बेट जाएगा पैटन को हमने ही आपर कट कर लिया है गले के और यह मेरा मैन फैब्रिक है मैन फैब्रिक पर रखकर भी हम इसे कट कर लेंगे मैन फैब्रिक को साइट से थोड़ा सा बढ़ा कर ही आप कट करें ताकि इसे जोड़ते समय कोई भी परिशानी इसमें ना आए तो कटिंग हमारी हो गई है और मैं इसे बना रहे हूँ विदाउट पेपर पेस्टिंग के अगर आप पेपर पेस्टिंग लगाना चाहें इसमें तो पेपर पेस्टिंग भी आप लगा सकते हैं तो देखिए सबसे पहले इसका गला बनाने के लिए हम यहाँ पर मैं फैब्रिक को सीधा रखेंगे और अस्तर के कपड़े को रख लेंगे इसके उपर इस तरीके से और अच्छे से यहाँ पर इसे बराबर कर लेंगे पिन लगा लेनी है हमें यहाँ पर जब भी आप पलटने वाला नेक बनाते हैं तो गले के उपर आपको पिन लगा लेनी होती है अब देखिए हाँ पर गले के उपर हम सिलाई लगाएंगे एक पेर का मार्जिन लेते हुए हमें नेक के उपर इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है और पिन को निकालते हुए हम नीचे के तरफ भी सिलाई लगाएंगे यह देखे इस तरीके से नीचे कमर की तरफ भी मैंने सिलाई लगा ली है और इसका जो एक्स्टा कपड़ा निकल रहा है नीचे से वो हमने कटिंग करके निकाल देना है अब हम पूरे ही नेक के ओपर चोटे चोटे कट लगाएंगे तो इस तरीके से हमने कट लगा लेने हैं यहाँ पर अब देखिए हमें क्या करना है पूरे ही नेक पर छोटे छोटे कट इस तरीके से लगा लेंगे और नीचे कमर की तरफ भी जो कॉर्णर से वहाँ पर हम कट अच्छे से लगाएंगे अब इसे पलट कर हमें सीधा करना है तो इस तरीके से अब हम इसे पलट के सीधा कर लेंगे और सारे ही कपड़े को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेंगे ये देखी हाथ से हमें यापर फिनीशिंग कर देनी है कपड़े को बाहर की तरफ निकाल लेना है और अब इसके उपर हम सिलाई लगा लेंगे तो एक पेर का मार्जिन लेते हुए या फिर आप कॉर्णर की यहाँ पर सिलाई लगा सकते है जो अस्तर का कपड़ा है उससे आपको अंदर की तरफ रखना है और अब हम यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से ये दिखी, सिलाई लगा कर देख, मैंने इसे कम्प्रीट कर दिया है और इसके बाद हम इसका एक्स्ट्रा कपड़ा जो है, वो कट करके निकाल देंगे साइट से हमें सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर की तरफ निकल रहा है, वो हमें कटिंग करके निकाल देना है ये देखे, मैंने इसे कटिंग करके निकाल दिया है और इसके बाद अब मैं यहाँ पर तयार करूँगी डिजाइन तो डिजाइन बनाने के लिए हम यहाँ पर एक बोड रेडी करेंगे उससे कटिंग करने के लिए आपको इसे ट्राइंगल में फोल्ड करना है और इस तरीके से इसकी कटिंग कर देनी है तो बिल्कुल round circle पर मैंने इसे cut किया है और अब हम एक पेर का margin लेते हुए यहाँ पर इसे man fabric के साथ सिलाई लगाएंगे तो पूरा आपको round circle में सिलाई लगा दीनी है गुलाई में सिलाई लगाते हुए मैंने इसे दिखिए इस तरीके से छोटे छोटे cut लगा दी है ताकि इजी लिए पलट जाए और सेंटर में अस्तर वाले पाट की तरफ से हम इसे cut करेंगे और पलट कर हम इसे सीधा कर लेंगे इस तरीके से हाथ से कपड़ी को बाहर की तरफ आपको निकाल लेना है अच्छे से इसे हम finishing कर देंगे उसके बाद एक सिलाई हमें याप पर लगा लेनी है अगर आप लगाना चाहें नहीं तो आप इसे अच्छे से finishing कर देंगे तो सिलाई लगाने की जरुरत नहीं है और इसे double fold करते हुए center में mark करेंगे अब देखे इसे इस तरीके से पकड़ते हुए आपको इसे bow का look देना है तो यहाँ पर मैंने इसे bow का look दे दिया है और इसके बाद हम इसे सिलाई लगा कर पका कर देंगे देखे परफेक्ट bow यहाँ पर हमारा ready हो गया है अब मैंने lace ली है जो मैं neck के उपर लगाऊंगे वही lace को मैंने यहाँ पर इसे इस तरीके से center में attach कर दिया है और अब इसे पका कर देंगे हम कट कर देना है extra lace को इसके बाद यही lace मैं neck के उपर लगा रही हूँ अगर आप चाहें तो इसे simple भी रख सकते हैं या फिर आप इसे lace लगा कर decorate कर सकते हैं तो इस तरीके से lace लगाने से dress कर लूँ के वह और भी अच्छा जाएगा यह देखिए इस तरीके से हमें lace लगा कर इसे complete कर देना है lace के दोनों corner पर हमें सिलाई लगा लेनी है अब इसके बाद पर नीचे कमर की तरफ पर लेस को अटेज करूँगी प्लेस के दूसरे corner पर भी हमें सिलाई लगा लीनी है यह देखिए सिलाई लगा कर मैंने इसे complete कर दिया है और इसके ओपर वो भी attach कर दिया है तो blouse design हमारा बन के ready हो गया है फ्रेंट्स आपको आज काई वीडियो कैसा लगा है मुझे comment करके जरूर बताइएगा वीडियो को like share जरूर कीजिएगा और चैनल को subscribe जरूर करें धन्यवाद